मुझे दी समझ में आ रहा YouTube पे लोगों को podcast का मतलब समझ में क्यों नहीं आ रहा आज की date में मुझे लगता है podcast का मतलब यह हो गया तीन-चार sofa लगा लो तीन-चार अच्छा-चार माइक खरीद लो और बैट के जैसे गली के कोने पे लॉंडे बकैती मारते हैं बस वैसे चैनल बैटके बकैती मारो उसे podcast कहते हैं सारी क्लिपिंग्स को एड करो और podcast बना दो एक घंटे का लोगों का time बरबात करो YouTube पे एक channel है Real Talk, Real Hit के नाम से इनके podcast में बड़की आई थी जिसने एक बहुत इंपोर्टन बात थी जिसको मैं डिसक्स करना चाहता हूं अप लोगों सबसे पहले आप लोगों सबसे पहले आप लिए बीडियो देखो I think girls तब cheat करती हैं When the boy is not physically compatible And not good in bed This is one of the major reasons What I have seen in my friends And what I want to do to satisfy a girl on bed Then I think it is a big turn-off And if I know For example, it never happened but At least with me, I've been lucky So I think if I have a boyfriend You know who just fools around in the bed For like two minutes And if I know my friend She has a guy who can like You know It's not ghante Yeah, I know he's too good You know, he has the skills So yes, that sexual attraction will be there Physical intimacy, emotional intimacy Se zyadha important role play karti A relationship I mean, if this factor is not in your relationship में नहीं है तो आप cheat करोगे सामने वाले बन्दे को She said one of the factors की लड़किया cheat क्यों करती है क्योंकि उनको satisfy नहीं कर पाता उनका partner bed पे ये क्या बात हूँ ये कोई logic है अब मैं यहाँ पर बहुत अच्छे से जानता हूँ कि एक relationship में Sexual intimacy बहुत important role play करता है That's fine But अगर आपको लगता है कि आपका partner आपको sexually satisfy नहीं कर पा रहा है तो आप उससे बात कर लो भाई आप उससे अपनी feelings share कर लो एक relationship के अंदर share की जा सकती है ना बाते ये मुझे नहीं अच्छा लगता है ये मुझे अच्छा लगता है अपनी body से related अपने sexual pleasure से related आप अपने partner से बात कर लो वो कौन सा मना कर देगा आपको एक बात यहां पर ध्यान रखना Emotional intimacy is more important than physical intimacy in a relationship सामने वाला बंद आपको emotional support देता है सामने वाला बंद आपके likes, dislikes को समझता है आपकी अच्छी बूरी आदतों को जानता है आपके साथ रहता है नई, sex दे तू पहले, साले sex दे पहले ढंग से sex नहीं देगा तो मैं रहूंगी नहीं तेरे साथ Now एक scenario imagine करो लड़का, लड़की, relationship में आते हैं 4-5-6 माईने हो गए इनको, दोने एक दूसरे को बहुत पसंद करते हैं दोनों को बहुत अच्छा लग रहा है अब ये दोनों के दोनों sexually involved होते हैं कुछ time के बाद लड़की को पता चलता है कि लड़की मुझे cheat कर रही है, किसी और के साथ bang bang कर रही है और जब वो ये बात confront करता है, तो उसको reason क्या मिलता है You do not satisfy me sexually on bed इसलिए मैंने cheat किया अब जब लड़के ने time invest किया, feelings invest करी, अपने emotions invest करे कितना time दिया, इसका क्या होगा वो खुद को कितना गिरा हुआ और incompetent feel करेगा भाई उसको उसकी मरदानगी पे doubt होगा अब जब ये लड़का किसी ने relationship में जाएगा न तो इसके दिमाग में emotional intimacy से ज़्यादा sexual intimacy गुम रही होगी Google पजाय का type करेगा कैसे एक लड़की को satisfy करे How do I satisfy a girl on bed और पता चले वो लड़की इस बात को भाफ जाएगी कि ये तो sex के लिए आया है वो इसको फेर छोड़की चली जाएगी फस जाएगा ये तो विचारा strong relationship जो होते हैं वो सबसे पहले emotional और psychological intimacy पे based होते हैं ये दो main बड़े pillars हैं जिसके उपर आपका relationship खड़ा होता है then comes your body का part then comes your sexual intimacy अगर आपके relationship में emotional intimacy वाला part है ही नहीं सिरफ आप physical intimacy ढूण रहे हो it is as good as going to a call girl अब एक चीज़ सोच के देखना जितने भी लड़कों नहीं रील देखी होगी 80% लड़कों की दिमाग में यही बात घुमी होगी कि हाँ भाई अगर लड़की को sexually satisfy नहीं किया न तो लड़की cheat कर जाएगी पागल हो क्या YouTube पे और Instagram पे अगर आप कोई भी वीडियो देखते हो रील देखते हो आपको लगता है कि आई इस चीज़ पे बात होनी चाहिए और मैं आपकी आवास बन सकता हूँ तो definitely आप मुझे Instagram पे उस वीडियो का link शेर कर देना मैं जरूर उस पे वीडियो बनाने की कोशिश करूँगा and I will meet you in the next video Bye